सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GS by Ishwar sir, जिसमें कि आपको पता है कि समय समय पे आपको सभी तरह की महत्वपूर्ण जानकारियाँ और एजुकेशन दी जाती है, शिक्षा से संबंधित जानकारी दी जाती है, आपको पढ़ाया भी जाता है और आपको रोज़गार से संबंधित जो नई जानकारियाँ होती हैं वो दी जाती हैं। तो इसी कड़ी के अंदर आज हम भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान है जो नई दिल्ली के अंदर, उसके अंदर 641 पोस्ट्स निकली हैं, उन पोस्ट के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी। यह पोस्ट 10th बेस पे है, कैंडिडेट को 10वीं पास होना चाहिए। तो जो भी इच्छुक उम्मीदवार हो वह इसके ऊपर अप्लाई कर सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर कहाँ क्या क्या है। तो सबसे जो पहली बात है, Indian Council of Agriculture Research, ये संस्थान है, इसके अंदर टेक्नीशियन रिक्रूटमेंट है 2021 और एप्लीकेशन फार्म है वो स्टार्ट हुए हैं 18 दिसंबर से और इसकी लास्ट डेट है 10 जनवरी। आज 7 जनवरी हो चुकी है, तो 10 जनवरी तक 3 दिन है आपके पास, अगर आप इन फार्मों को भरना चाहते हो तो। चलिए देखते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस है इस फार्म के लिए जो अनरिजर्व्ड है या ओबीसी है, नॉन क्रीमी लेयर या इकोनॉमिक्स वीकर सेक्शन है, उनके लिए एक हज़ार रुपये की फ़ीस है। और जो एससी है, शेड्यूल कास्ट है, शेड्यूल ट्राइब है, एक्स सर्विसमैन है, फिजिकल पर्सन विद डिसेबिलिटी है और फीमेल है, उनके लिए लिए तीन सौ रुपये की फ़ीस है। और पेमेंट का जो मोड है वो ऑनलाइन होगा। और इसकी जो एज लिमिट है, मिनिमम जो एज लिमिट है वो अठारह साल है और जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो तीस साल है इस पोस्ट के लिए। और इसमें जो कैटेगरी वाइज पोस्टें हैं, अनरिजर्व्ड अनारक्षित जो पोस्टें हैं वो दो सौ छियासी हैं, ओबीसी की जो है वो एक सौ तैंतीस हैं, इकोनॉमिक्स वीकर सेक्शन की इकसठ पोस्टें हैं, शेड्यूल कास्ट के लिए 93 हैं और शेड्यूल ट्राइब के लिए अड़सठ पोस्टें हैं। टोटल छः सौ इकतालीस पोस्टें हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। तो जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो होगा इसके लिए सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम लिया जाएगा, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फिर मेडिकल एग्जामिनेशन लिया जाएगा। ये तीन इसके चरण हैं। तो जो इसका एग्ज़ाम का पैटर्न है और जो सिलेबस है उसके बारे में बात कर लेते हैं। जो टेक्नीशियन का एग्ज़ाम पैटर्न है उसके अंदर नेगेटिव मार्किंग होगी एक बटे चार की, मतलब अगर आप एक प्रश्न को गलत करते हो तो आपका एक बटे चार अंक काट लिया जाएगा। अगर सही प्रश्न का एक अंक दिया जाता है, सही के लिए अगर आपको एक अंक मिलेगा तो गलत के लिए आपके एक बटे चार अंक काट लिए जाएंगे। और जो इसका समय है एग्ज़ाम में नब्बे मिनट मिलेंगे आपको। मोड ऑफ एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन होगा, सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड ये टेस्ट होगा आपका। आगे इसका जो पाठ्यक्रम है, इसके पाठ्यक्रम के अंदर क्या-क्या शामिल है, एक आपसे सामान्य ज्ञान पूछा जाएगा, भारत और उसके पड़ोसी देशों से संबंधित वर्तमान घटनाओं के ज्ञान का परीक्षण करने के लिए डिजाइन किया जा सकता है। इतिहास, संस्कृति, भूगोल, आर्थिक विज्ञान, सामान्य नीति और वैज्ञानिक अनुसंधान से संबंधित। गणित के अंदर संख्या प्रणाली, मौलिक अंकगणित, संचालन, बीजगणित, ज्यामिति, अक्षेत्रमिति, त्रिकोणमिति, सांख्यिकी, चार्ट पर मैट्रिक्स स्तर के प्रश्न दसवीं लेवल तक की आपकी जीके होगी। और वैसे आपको मैं एक राय दूंगा कि आप N C E R T पढ़िए, एन सी आर टी पढ़िए छः से बारह की, वो आपको काफ़ी सहायता करेगी। विज्ञान के अंदर भौतिक और रासायनिक पदार्थों पर मैट्रिक स्तर के प्रश्न होंगे। प्रकृति और व्यवहार, जीवन की दुनिया, प्राकृतिक घटनाएं, वर्तमान और प्राकृतिक संसाधनों के प्रभाव। और इसमें सामाजिक विज्ञान में भारत और समकालीन विश्व, लोकतांत्रिक राजनीति पर मैट्रिक स्तर के प्रश्न होंगे। आर्थिक विकास और आपदा प्रबंधन को समझना होगा। और इसके अंदर आप साथ में ये भी कर सकते हो कि जो अपना चैनल है GS BY ISHWAR SIR, उसके अंदर जो आपको सामान्य ज्ञान के वीडियो दिखाए गए हैं उन वीडियो को आप सुन सकते हैं, देख सकते हैं। और इसके साथ साथ एन सी आर टी के जो वीडियो हैं वो भी आप देखिए, आपकी काफ़ी सहायता होगी। तो इसके अंदर जो पोस्टें हैं, हरियाणा के अंदर अम्बाला में है, हिसार में है, करनाल में है, कुरुक्षेत्र में है और रोहतक में है। ये पांच जगह हैं जहाँ पे आपको ज्वाइनिंग मिल सकती है। तो चलिए एक बार इसका फार्म और देख लेते हैं। वैसे मैंने फार्म का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आप डायरेक्ट अप्लाई भी कर सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसके लिए जो ये जो फार्म है, इस फार्म में जो आपको इसेंशियल क्वालिफिकेशन दी हुई है वो है मैट्रिकुलेशन पास होनी चाहिए from a recognised board. Candidate must specially indicate the percentage of marks obtained. Percentage of mark आपने बताने हैं। Calculate to the nearest two decimal, दो अंकों तक, दो दशमलव तक। In the relevant columns to the applicants form where percentage of mark is not awarded by the university but only C G P A O G P A is awarded, the same shall be converted into percentage in terms of conversion norms of university in this regard. Besides, indicate the CGPA, OP, OGPA in the application form. Candidates will have to produce the certificate documents issued by the university evidencing conversion formula of university when called for document verification. Round of percentage will not be acceptable under any circumstances for consideration for appointment. The fraction of percentage so arrived will be ignored, that is 59.99% will be treated as less than 60%. तो ये कहते हैं कि आपको जो आपके अंक है दसवीं क्लास के, उनको प्रतिशत के अंदर ही बताना है, परसेंटेज के अंदर बताना है। अगर आपका बोर्ड है वो आपको सी जी पी ए या ओ जी पी ए के अंदर अगर आपको वो ग्रेड दे रहा है तो भी आप उसकी कैलकुलेशन करके और उसको भर दीजिए। और इसके अलावा ये जो फार्म है, इस फार्म के अंदर फॉर सर्विंग कैंडिडेट के लिए आपको जो जो चाहिए वो दिया हुआ है। सर्विस ऑफ अगर कोई एग्जामिनेशन सिटी है तो जो एग्जामिनेशन सिटी है वो इसके अंदर बताई गई है।
The city where the examination will be conducted is online computer based test mode are mentioned in annexure two. Annexure दो के अंदर बताया गया कि कौन कौन सी जगह पे ये एग्जाम होगा। City of examination could be changed allocated in the discretion of I A R I candidate must select the centre of examination carefully. तो इनको जो सेलेक्ट है वो आपको ध्यान से सेलेक्ट करने हैं। एज लिमिट है इसमें मिनिमम एज लिमिट अठारह साल है, मैक्सिमम जो एज लिमिट है वो थर्टी ईयर्स है। दस जनवरी दो हज़ार बाईस को जो कि क्लोजिंग डेट है इसकी एप्लीकेशन की। Regular employee of I C R is fifty eight year as on दस जुलाई दो हज़ार बाईस। The upper age limit prescribed above will be relaxable. जो भी सरकार की तरफ से आपको रिलैक्सेशन दी जाती है वो इसमें लागू होगी। एस सी एस टी है उसके लिए पाँच साल की है, बैकवर्ड क्लास के लिए तीन साल की है। और इसके अलावा आगे अगर इसमें देखते हैं रिजर्वेशन है जो गवर्नमेंट के अनुसार होगी। Candidate belong to S C S T category shall have to submit the attested copy of caste certificate annexure four. इसके अंदर एनेक्सर फोर दिया हुआ है, उसके अनुसार आपको कास्ट सर्टिफिकेट बनवाना है। ओबीसी है, non creamy layer, other backward class है, उनके लिए भी यही सेम प्रोसेस रहेगा। ये सारा फार्म आप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करके इस फार्म के अंदर जो जो चीज़ें मांगी गई हैं उन सब के आप अप्लाई कर दीजिए। इकोनॉमिकल, इकोनॉमिकली वीकर जो सेक्शन है उनके लिए जो एनुअल ग्रोस इनकम है वो आठ लाख रुपए से कम होनी चाहिए। और इसके अलावा वो कहते हैं कि जो इसमें दस जनवरी 2022 तक आपने भरना था, income of the financial year 2020-21 will only be considered. तो जो 2020-21 है उसकी जो इनकम है वो कंसीडर्ड की जाएगी। पाँच एकड़ से ज़्यादा आपके पास ज़मीन नहीं होनी चाहिए। रेजिडेंस फ्लैट है वो एक हज़ार स्क्वायर फुट से ऊपर नहीं होना चाहिए। प्लॉट है वो सौ स्क्वायर गज से सौ स्क्वायर गज से ऊपर नहीं होना चाहिए। और residence plot over two hundred square yard, जो रेजिडेंस प्लाट है दो सौ गज तक का, उससे ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। तो ये कुछ इन्होंने टर्म एंड कंडीशन दे रखी हैं। और उससे आगे पर्सन विद डिसेबिलिटी है जो P W B D benchmark disability है, तो इसमें आपके पास कम से कम चालीस प्रतिशत का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके लिए कम से कम फोर्टी परसेंट का होना चाहिए, तभी आप फिजिकली हैंडीकैप्ड कैटेगरी के अंदर अप्लाई कर सकते हो। और ये कहता है जो इनके अंदर कैटेगरी वगैरह है वो भी इन्होंने दे रखी हैं, आप जिस भी कैटेगरी से हो, क्योंकि अगर ये सारा पढ़ने लगेंगे तो हमारा वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, एक घंटे पे पहुंच जाएगा। और इसलिए आप इसको नोटिस को पढ़ लेना ध्यान से, और अगर कोई बात पूछनी हो तो मुझसे कमेंट में पूछ लेना। उससे आगे हैं एक्स सर्विसमैन के लिए है कुछ, और इसके अलावा एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में है। एग्जामिनेशन फ़ीस है अनरिजर्व्ड है उनके लिए सात सौ रुपये है एग्जामिनेशन फ़ीस, और तीन सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फ़ीस एक हज़ार रुपये है। वुमेन के लिए, शेड्यूल कास्ट वगैरह के लिए इनके लिए तीन सौ रुपये है।
और अगर कोई महिला है वो शेड्यूल कास्ट से संबंधित है, एक्स सर्विसमैन है, person with benchmark disability are exempted from payment of examination fees, they have to pay registration fees only. उनको सिर्फ रजिस्ट्रेशन फीस है जो तीन सौ रुपये है वही भरनी है। अच्छा, आगे ये नोट दे रखे, प्लान ऑफ एग्जामिनेशन बता रखा है कि वन फोर्थ आपके नेगेटिव कटे जाएंगे। इंस्ट्रक्शन फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, तो इसके अंदर आपको जो आपकी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसके अंदर आपको कास्ट का सर्टिफिकेट है और जो मेडिकल नोटिस है, सर्टिफिकेट है, सब आपके चेक किए जाएंगे, आपकी एज का, क्वालिफिकेशन का, कास्ट का। और how to apply, apply करने के लिए आपको इस साइट के ऊपर जाना पड़ेगा, I A R I dot R E S dot I N. इस साइट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, वहाँ से भी आप इसको देख सकते हो। और स्टेप फॉर अप्लाइंग, ये अप्लाइंग के लिए आपको स्टेप बता रखे हैं आपको कैसे कैसे करना है। सबसे पहले आपको इसी साइट के ऊपर जाना है, ये साइट का एड्रेस दे रखा है। और फिर इसके बाद में आगे जैसे जैसे हो उस हिसाब से आपने करना है। लॉगिन आईडी पासवर्ड बनाना पड़ेगा आपका। ये इंस्ट्रक्शन आप ध्यान से पढ़ लेना सारे के सारे। ये आपके फ़ोटोग्राफ के बारे में बताया गया है कि आपकी फ़ोटोग्राफ कैसी होनी चाहिए, कितने पिक्सल की होनी चाहिए, कितने केबी में होनी चाहिए, उसका डीपीआई है वो कितना होना चाहिए, रेजुलेशन डीपीआई, सिग्नेचर है इसी के बारे में बताया गया। Certificate are detail in para, certificate के बारे में बताया गया है कैसे कैसे आपने करना है। ये कुछ अन्य इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, इसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकता है वो बताया गया है। और इस तरह से ये सारा आप ध्यान से पढ़ लेना। और इसके बाद में भी अगर आपको कोई चीज़ की आवश्यकता महसूस होती है, इसकी जो सैलरी है वो लगभग पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास बैठेगी। स्टार्टिंग की जो सैलरी है 10th base पे है, 10th base पे पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास होगी, क्योंकि जो इन्होंने दे रखा है क्राइटेरिया इक्कीस हज़ार चार सौ रुपये वगैरह के आसपास दे रखा है। और उसके अंदर आपका जो डीए है, आपका मेडिकल है, अन्य जो चीज़ें हैं वो सारी जुड़ के और लगभग पच्चीस हज़ार प्लस पड़ जाएगी। ये पच्चीस हज़ार से अधिक आपकी सैलरी बन जाएगी। तो जो भी इसमें अप्लाई करने का इच्छुक हो वो फार्म अप्लाई कर सकता है। और अगर किसी तरह की कोई सहायता की आवश्यकता पड़े तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं नीचे कमेंट के अंदर। धन्यवाद। ये आपका चैनल है GS BY ISHWAR SIR, like और सब्सक्राइब कर देना। आपका दिन शुभ हो।